आपका laptop desktop जो भी हो बहुत रिक्स में हो सकता है आज के इस वीडियो को प्लीज कम्प्लीट वाच करना क्योंकि ये वीडियो आपका laptop desktop को और आपको भी बचा सकता है रिसेंटली मेगनीवर नाम का एक रैंसमवर आया है जो की Chrome अपडेट और Microsoft Edge अपडेट ऐसा एक अपडेट करके आपका laptop desktop जो भी है उसके अंदर प्रवेश कर रहा है और प्रवेश करने के बाद जब वो मतलब बैटता है laptop desktop में वो खतम कर देता है तो यह कैसे आता है first of all suppose आप लोग कुछ website को serve कर रहे हो computer पे तो अचनक से एक pop up आता है आपका Chrome old version हो गया है आपको अपडेट करना पडेगा यह एक essential update है और अपडेट नहीं करोगे तो आपका laptop मतलब आपका Chrome browser काम नहीं कर गाए ऐसा एक करके notification pop up आएगा यह Microsoft Edge पे भी हो सकता है यह Firefox पे भी हो सकता है तो any browser के साथ हो रहा है यह और कुछ लोग क्या करते है इसको देखकर डर जाते है क्योंकि एक essential update ऐसा alert आता है और कुछ लोग update बटन पे क्लिक कर देते हैं और एक update डाउलोड होके auto install भी हो जाता है और एक बार वो file install हो गया न आपको computer खतम हो जाएगा खतम मतलब क्या होता है वो जो ransomware है वो आपको computer का सब file को encryption कर देता है और आप computer को lock कर देता है और आपको bitcoin से वो payment करना पड़ता है और payment करने के बाद ही आपको वो log unlock होगा और कभी-कभी ऐसा भी होता है मतलब जो hacker भाया वैट के अदर कर रहा है यह सब आपको वो payment कर दिया कुछ भी मतलब आप उसको payment कर दिया फिर भी वो log unlock नहीं होता आपको क्या करना पड़ता है आपको computer laptop इसी जो भी है आपको format करना पड़ता है clean format सब data आपका चला जाएगा आप recover नहीं कर पाऊगे आप recover नहीं कर पाऊगे तो suppose आपका ये update already आ चुका है अप सोचिए अपने update already कर चुका और ये खतरनाक चीज़ आपके साथ नहीं हुआ है तो प्लीज आप लोग backup कर लिजिए वो data और computer को format कर दिजिए और suppose आपका मतलब update आया है pop up आया है तो कभी भी उस pop up से update मत कीजिए update करना है तो settings पर जाइए manually उसको update कीजिए chrome update obviously लेगा कुछ दिन पहले ही मेरा chrome update आया था मतलब एक महीने पहले तो आपको obviously manually ही करना परेगा ओके manually करना बस कोई दिक्कत नहीं बस वो pop up आपडेट आप लोग मतलब देखते ही उदर से भाग जाना इतना खत्रना को जाकता है वो update सब कुछ lock कर देता है और bitcoin से payment करना के बाद भी वो unlock नहीं हो था कभी कभी unlock भी होता है यह virus मैंने सुना virus नहीं ransomware दोनों में फरक है virus और ransomware बे तो यह बहुत दिन पहले आया था आज यह नया रूप पे Omicron मतलब जैसे virus रूप change करके आता है न डेल्टा Omicron ऐसे यह भी नया रूप लेके अभी आया है और सब के computer पे attack कर रहा है और bitcoin से माल उट रहा है तो आप लोग प्लीज सब्धान हो जाएए और दोस्तों को भी यह वीडियो शेर कर दीजिए क्योंकि वो लोग भी इसके बार में ever हो पाए और इस तरह का वीडियो पाने के लिए वीडियो को प्लीज लाइक कीजिए चाहलों को subscribe कीजिए और कुछ दिन ब का वीडियो लैप्टॉप टीवी का वीडियो रिव्यूज मैं इस चैनल में फ्यूचर में भी डालता रहूंगा तो अगर आप मेरे वीडियो को पसंद करते हो प्लीज लाइक तो आज के लिए गुडबाई और सी यू इन नेक्स्ट वीडियो